मैं हूँ संध्या तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी यह तीज का स्पेशल लुक विडियो में यूज किये गाई सार प्रोड़क्ट्स के लिंक में इचर डिस्क्रेप्शन बॉक्स में मैंशन कर दूंगी प्लीज विडियो को जुरूर पूरा दिखेगा और इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज दॉन्ट फोगेट तो लाइग अगन सब्सक्राइब तो चलिए विडाउट एनी फॉर्द दू लेट्स केट साथेट सबसे पहले मैं स्टाइट करूंगी अपने आइसे जिसके लिए में यूज कर रही हूं सुइस्ट ब्यूटी का कंसीलर इसको मैं अपने आइलिट पे एंड अपने ब्रो बोन्स पे अच्छे से अप्लाई कर ल लोगी और अपनी क्रीज लाइन में इसको एक अच्छे से ब्लेंड करोंगी ताकि एक ट्रांजिशन एफेक्ट मुझे मिले देन दोनों आइस पे मैं इसको अच्छे से ब्लेंड कर लोगी एंड एक विंग लोग देने कलिए मैं इसको थोड़ा उपर की तरह फले कर लोगी एंड हलका हलका फिर से ब्लेंड करोंगी जितना डांक मुझे चाहिए मैं बार बर उसको लेती रहोंगी एंड उसको ब्लेंड करती रहोंगी एंड अपने इनर कॉर्णर पेपी में वैसे ही करोंगी बार बार प्रोड़क्ट को लेके उस पे प्लेस करके और मैं उस को अच्छे से ब्लेंड करती लोंगी ताकि कुछ भी हाश लाइन दिखे लेन एक फ्लफी ब्लश लेकर मैं उसको अच्छे से ब्लेंड कर लोंगी ताकि अच्छा सा एक स्मूध टेक्ट्र मुझे मिले नेक्स्ट में अगें वही सेम ब्लेंडिंग ब्लश लेकर उसी पैलेट करना है बहुत ध्यान से मैं उसको कट करूँगी क्योंकि हम यहां पर यूज कर रहे हैं ग्लीटर का तो मैं अपनी आइस के मिडल सेक्षन पे कट क्रीज करूँगी नेक्स्ट में यूज करूंगी स्विस ब्यूटी का ग्लीटर पैलेट इसमें से गोल्डन शेट लेकी जहां पे मैंने कट क्रीज किया था अपने कंसीलर की हेल्प से वहां पर मैं इसको अच्छे से अपनी फिंगर की हेल्प से ही अपलाइ कर लूगी आप ब्रश का भी निए नेक्स में युज़ करेही हूं, मेबलेन का आयलाइनर मैं एक सिंपल आयनर ही इसको रखुँगे आप चाहे तो विंग भी लगा सकते हैं जितना थिक आपको जाहिए आप उतना थिक आई-लाइनर एपलाई कर सकते हैं then next में एक wet wipe की help से अपने पूरे face पे clean कर लूँगी ताकि कोई fallout हुआ है या मेरा eyeshadow कहीं extra लग गया तो मैं उसको अच्छे से clean कर लूँगी एक wet wipe की help से then मैं यूज़ कर रही हूँ good wipes का rose hip serum face पे एक अच्छा glow के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ rose hip serum जो कि है glow serum है तो मैं इसको अपने पूरे face पे अच्छे से apply कर लूँगी next में आप अप्लाइ कर रही हूँ good wipes का softening face gel moisturizer अगर आपकी combination skin है तो guys must apply only water-based moisturizers जैसे कि मैंने यहाँ पे यूज़ किया है because of summer next मैं यूज़ करें हूँ color bar का primer तो जहां पर मुझे सबसे ज़्यादा sweat का problem रहता है अपने face पर अपने t-zone area पे अपने forehead पे अपने nose के round वहाँ पर मैं इसको अच्छे से दोनों हाथों से blend कर लूँगी ताकि मेरा make-up long lasting रहे और कोई भी कहीं से भी केकी ने लगे स्मूध टेक्स्ट्र मेरे face को मिले next मैं यूज़ करें लॉरेल का full coverage foundation जो की illuminating foundation है आज मैं कोई भी character का या कोई भी concealer का यूज़ नहीं कर रही हूँ तो अपने पूरे t-zone area पे अपने ears के around and अपने neck पे मैं इसको दीरे दीरे ले जाके अच्छे से एक beauty blender की help से अच्छे से मैं इसको blend करूंगी ताकि मेरा foundation बहुत smooth लगे and एक illuminating foundation है तो मेरे face पे अलग ही shine इससे आ रही है जैसे कि आपने देखा next मैं अपने face को highlight करने के लिए यहां पर यूज़ कर रही हूँ space beauty का concealer तो अपने under eyes पे अपने nose area पे अपने cheekbones पे stupid bow पे and अपने chain area forehead पे मैं इसको अच्छा से apply कर लूँगी ताकि वो area एक अच्छा ही highlighting effect दे and same उसी wet beauty blender की help से मैं उसको अच्छा से blend कर लूँगी ताकि मेरा foundation और मेरा concealer अच्छा texture मुझे दे वो अलग-अलग ना दिखे के की ना लगे next में उसकर रही हूँ fit me का loose powder in the shade 30 तो जहां पर मैंने concealer apply किया था वहां पर मैं इसको set कर दूँगी ताकि वो pack हो साथ मिक्स होके हमारी आइस बंद होती है खुलती है तो उस एरिया से वो केक ही ना लगे इसलिए में यह लूज पाउडर की help से उसे लॉक कर दूँगी एं थोड़ी एर के लिए के इसको छोड़ दूँगी ताकि अच्छे से मेरे फेस पे सेट हो जाए नेक्स में यूज़ कर रहे हूं वेट एंड वाइल्ड की आइब्रो पैंसिल इन दा शेड आश ब्राउन मेरी आइब्रो जो भी एरियास है जो भी गाप है मेरे आइब्रो में मैं उसको फिल कर दूँगी या कभी मुझे शेव देने की भी जुरयत परती है तो मैं उसको नेक्स में फ्लहफी ब्रश की हल्प से मेरे फेस पर जितना में लूस पाॉडर था मैं उसको रिमुफ कर दोँगी डस्ट अफ कर दोँगे अच भी ब्लाक पिग्मन कुछे देता है बहत जैट ब्लाक एंड स्च पूरूफ कर facilitating next same palette में से मैं दोनों colors लोंगी brown and pink and एक pencil brush की help से मैं अपने lower lash line पे इसको apply कर लोंगी दोनों colors को लेते होई मैं अच्छे से सो ब्लेंड कर लोंगी next मैं आप यूज कर रहे हूं सिवाना colors का bronzer मैं कोई heart contouring यह पे नहीं कर रहे हूं जितना dark contouring मुझे चाहिए अपने face के cording मैं उसको करूंगी apply अपने jawline पे अपने nose area पे अपने cheekbones पे मैं इसको अच्छे से bronzer brush की help से इसको अपने face पर लोंगी यह so yeah next में यूज कर रहे हूं Maybelline का master blush palette इसमें से सबसे पे अपने cheekbones पे अपने nose पे एंड जो भी area मुझे चाहिए highlight के लिए मैं इसको apply कर लोंगी अपने nose area अपने forehead पे अपने cupid bow अपने chin area पे next मैं कर रहे हूं Maybelline का mascara यूज अपने lower lash line पे अपने upper lash line पे मैं इसको अच्छे से apply कर लोंगी next में make-up को complete करते हूं यहां पे यूज करें वेट एंड वाइल का setting spray और एक वेट ब्लेंडर की help से ही मैं इसको dab-dab कर दूंगी so that कहीं से भी यह अलग सा ना लगे और मिरी skin में यह अच्छे सा अब्सॉर्प हो जाए so yeah यह था अज का look so guys that was my Indian festival तीज लूग I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा if you like this video please don't forget to press the like button and also don't forget to like, subscribe, share and comment to my channel till then bye